Hello students, I am Hardik Sheta from Saraswat International Academy Vapi. आज हम standard ten subject science chapter number two acid base and salts को आगे बढ़ाते हैं। तो आज से हम पढ़ने वाले हैं chemical properties of acids and base. ठीक है, इससे पहले के लेक्चर में हमने पढ़ा था कि एसिड एंड बेस को लेबोरेटरी में हम कैसे टेस्ट कर सकते हैं। ठीक है, उसके लिए कुछ इंडिकेटर्स का हमने यूज़ किया था। तो अभी स्टार्ट करेंगे chemical properties of acids and base. अब यहाँ पे क्वेश्चन है, देखो एक टॉपिक है, how do acid and base react with metal. Acid and base metal के साथ कैसे रिएक्ट करती है, उसके लिए हमें यहाँ पे एक एक्टिविटी पढ़नी है। ठीक है, तो यहाँ पे देखो हमने केमिकल प्रॉपर्टीज़ को कैसे याद रखा था, ये रही देखो, एसिड की रिएक्शन मेटल के साथ कैसे होती है। Acid plus metal equal to क्या बन-, बनता था, salt plus hydrogen gas. Acid है वो मेटल के साथ रिएक्ट करके सॉल्ट बनाते हैं और हाइड्रोजन गैस जनरेट करते हैं। सेम वे बेस के लिए बेस विथ मेटल में क्या था, तो बेस विथ मेटल में भी सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस ही जनरेट होता था। ठीक है, ओके, तो एक्टिविटी है 2.3, तो मैं यहाँ पे पढ़ना स्टार्ट कर रहा हूँ, आप अच्छे से ध्यान देना। ठीक है, क्वेश्चन देख लो पहले। This activity needs the teachers assistance. ठीक है, set the apparatus as shown in figure 2.1। यहाँ पे देखो डायग्राम में जैसे दिखाया है वैसे आपको सेटअप करना है। ठीक है, क्या किया हुआ है कि एक हमने स्टैंड लिया है और स्टैंड की हेल्प से एक टेस्ट ट्यूब को हमने पकड़ के रखा है। टेस्ट ट्यूब के अंदर क्या है, डाइल्यूटेड सल्फ्यूरिक एसिड है। सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला क्या है, H two S O four. Diluted का मतलब रहेगा कि उसके अंदर हमने वाटर ऐड किया हुआ है। ठीक है, और हमने जिंक ग्रेन्यूल्स अंदर डाले हुए देखो यहाँ पे। ठीक है, तो take five, about five M L of dilute sulphuric acid in a test tube and add a few pieces of zinc granules to it. ठीक है, अंदर कुछ जिंक ग्रेन्यूल्स आपको लेने हैं।
What do you observe on the surface of zinc granules? Zinc granules की सरफेस के ऊपर आपको क्या नज़र आएगा? तो आपको बबल्स नज़र आएंगे। अब ये बबल्स कैसे बने? तो हमने देखा था acid plus metal equal to क्या बनता था? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। तो ये जो बबल्स बने हैं वो किसकी वजह से बने हैं? हाइड्रोजन गैस की वजह से। Okay, pass the gas being evolved through a soap solution. जो गैस निकल रहा है उसको एक सोप सॉल्यूशन में से पास कराओ। देखो यहाँ से गैस निकलेगा, ये पाइप के थ्रू यहाँ पे आएगा। अब हाइड्रोजन गैस है ना, तो लाइटर गैस होता है, मतलब ज़्यादा हैवी होता नहीं है, तो वो ऊपर की ओर जाएगा। अब सोप बबल्स में से, सोप सॉल्यूशन में से आपने पास कराया, तो सोप सॉल्यूशन में से पास कराया है, इसीलिए यहाँ पे बबल्स बनेंगे और बबल्स ऊपर उड़ रहे हैं। हाइड्रोजन गैस है या नहीं वो चेक करने के लिए आपने क्या किया, तो लाइटेड कैंडल को नज़दीक लेके गए बबल के, तो क्या होता है, burning of hydrogen gas with a pop sound, ठीक है ना, पॉपअप साउंड के साथ ये बर्न होगा हाइड्रोजन गैस, ठीक है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि ये जो बबल्स बने थे सोप सॉल्यूशन की हेल्प से, वो बबल्स के अंदर क्या कौन सा गैस था? हाइड्रोजन गैस, <clears throat> ठीक है। चलो, व्हाट डू यू ऑब्जर्व? तो आपने ऑब्जर्व किया ये burning of hydrogen gas with a pop sound. Repeat this activity <clears throat> with some more acid like HCl, HNO3, CH3COOH. Are the observations in all the cases the same or different? तो देखो एक तरह से हमें लगेगा कि ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, ये भी एसिड है, तो हमें लगेगा कि सब में ऑब्जर्वेशन सेम ही मिलना चाहिए क्योंकि सभी एसिड्स की केमिकल प्रॉपर्टीज सेम रहती है। बट एक्चुअल में यहाँ पे सभी एसिड्स के साथ ऐसे रिएक्शन नहीं होगी। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ये जो हमने याद रखा हुआ है वो मोस्ट ऑफ द केसेस के लिए है, बट कभी-कभी ये हो सकता है कि कोई एक्सेप्शनल केस है जिसके साथ थोड़ी बहुत अलग रिएक्शन हो सकती है। जैसे मैं आपको एक यहाँ पे एग्जांपल दे रहा हूँ, हम, अ, रिएक्शन लगाते हैं H N O three. H N O three कौन सा एसिड है? नाइट्रिक एसिड है ना। तो मैं यहाँ पे एक स्टेटमेंट ही लिख के दे रहा हूँ आपको, nitric acid being oxidising agent, By reaction with metal water is produced. Instead of dihydrogen. ठीक है, ये याद रखना है। नाइट्रिक एसिड है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो वो मेटल के साथ रिएक्ट करके डाईहाइड्रोजन गैस नहीं देगा, बट यहाँ पे आपको मिलेगा वाटर। ठीक है, अब रिएक्शन क्या होगी वो देख लो। तो एच एन ओ थ्री और वो भी एक्वस फॉर्म में प्लस जिंक, जिंक ग्रेन्यूल्स से तो सॉलिड फॉर्म में, यहाँ पे आपको मिलेगा Z N N O three twice zinc nitrate, ये एक्वस फॉर्म में मिलेगा, plus nitrogen oxide, plus nitrogen oxide gaseous form में और plus H two O liquid form में। तो यहाँ पे आप 4 से मल्टीप्लाई करोगे बैलेंस करने के लिए, ठीक है, और <clears throat> यहाँ पे 8 से, यहाँ पे 3, यहाँ पे N O three two times और ये 2, तो फिर यहाँ पे 3 से, ठीक है। तो ये आप बैलेंसिंग आपको पता है, बैलेंसिंग हमने प्रीवियस, अ, चैप्टर में भी पढ़ा है, तो अब वो आपको आता है, ठीक है। <clears throat> तो अभी देखो यहाँ पे ये इक्वेशन बैलेंस्ड कंडीशन में है, ओके। यहाँ पे हाइड्रोजन देख लो 8 है, तो यहाँ पे फोर टू ज़ार एट, ऑक्सीजन देखो एट थ्री ज़ार ट्वेंटी फोर है, तो यहाँ पे देखो 4, यहाँ पे 2 6 हुए और ये टू थ्री ज़ार six into three eighteen, eighteen plus two plus four हो गए ट्वेंटी फोर। तो आप एक एक एटम यहाँ पे काउंट कर सकते हो ऐसे, ठीक है, तो यहाँ पे पूछा है are the observations in all the cases the same और डिफरेंट, तो आएगा डिफरेंट। क्यों? क्योंकि कोई कोई एक्सेप्शनल केसेस है जिसमें हाइड्रोजन गैस जनरेट नहीं होता, तो आपको जो यहाँ पे गैसेस के गैसियस स्टेट में आपको कुछ मिल रहा था, आपने सोप सॉल्यूशन में से इसलिए पास किया ताकि बबल्स बने, बबल्स बने तो उनको हम चेक कर पाए, तो वो बबल्स यहाँ पे नहीं बनेंगे। कौन से केस में? नाइट्रिक एसिड के केस में। ठीक है, तो ये याद रखना है। ओके, अब बात करते हैं जो नेचुरल प्रोसेसेस है, जैसे कि यहाँ पे हमने किया वो कौन सी प्रोसेस समझो, ये तो एक एक्सेप्शनल केस था, एक्सेप्शनल केस था इसलिए हमने यहाँ पे डिस्कस कर लिया। ओके, बट जो नॉर्मल केसेस है वो भी तो यहाँ पे हमें इक्वेशन के साथ लिखने हैं। तो चलो, एसिड कौन सा था यहाँ पे? सल्फ्यूरिक एसिड। सल्फ्यूरिक एसिड था तो क्या आएगा रिएक्शन में? H two S O four plus granules किसके थे? जिंक के। ये एक्वस फॉर्म में था, ये सॉलिड फॉर्म में था। ठीक है, ओके, तो यहाँ पे आफ्टर रिएक्शन क्या बनेगा? Z N S O four. ये कौन सा फॉर्म रहेगा? Aqueous form. Z N S O four के बाद क्या बनेगा? तो यहाँ पे हाइड्रोजन गैस बनेगा, तो यहाँ पे आएगा गैसियस फॉर्म। ठीक है, सिर्फ इतना नहीं लिखना है आपको, यहाँ पे नाम भी लिखना है, वो मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। यहाँ पे क्या लिखोगे? सल्फ्यूरिक एसिड। यहाँ पे क्या लिखोगे? जिंक। यहाँ पे क्या लिखोगे? जिंक सल्फेट। यहाँ पे हाइड्रोजन गैस। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे हमने प्रूव किया कि एसिड प्लस कोई भी मेटल क्या बनेगा? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। और उसको हमने याद रखा हुआ था I am super hero बोल के, ठीक है ना। Acid plus metal equal to salt plus hydrogen gas. उसमें कुछ ऐसे एक्सेप्शनल केस भी आ सकते हैं तो वो आपको याद रखने हैं। ठीक है, चलो अभी हम आगे बढ़ते हैं। एक्टिविटी 2.4, Place a few pieces of granuled zinc metal in a <clears throat> test tube. Test tube के अंदर आपको क्या लेना है? ग्रेन्यूल्ड जिंक मेटल। ग्रेन्युलेटेड मतलब कि आप उसके मतलब छोटे छोटे टुकड़े रख कर दिए हैं जिंक मेटल के, उसको आपने रख दिया टेस्ट ट्यूब में, ठीक है। Add two M L of sodium hydroxide solution and warm the contents of the test tube. Repeat the rest of the steps as in activity 2.3 and record your observations. Activity 2.3 में जो बाकी के स्टेप्स थे वो फॉलो करो। ऐसा क्यों बोला गया? क्योंकि यहाँ पे भी हाइड्रोजन गैस जनरेट होता है। बेस की रिएक्शन आप मेटल के साथ कराओ तो बी एम, तो यहाँ पे भी सुपर हीरो था, सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस, ठीक है। बेस प्लस मेटल आपको क्या मिलेगा? सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। तो यहाँ पे देखो the reaction take place can be written as follow, N A O H plus zinc. तो यहाँ पे बनता क्या है? सोडियम जिंकेट, याद रखना, और साथ में hydrogen gas N A two Z N O two, ठीक है। <clears throat> N A two Z N O two. तो यहाँ पे एन ए का पॉजिटिव आयन है, जेड एन का भी पॉजिटिव आयन है, और नेगेटिव आयन में क्या है? सिर्फ ऑक्सीजन। तो ये नॉर्मल सॉल्ट नहीं है जिसमें एक पॉजिटिव आयन था एक नेगेटिव आयन था, इसीलिए जो यहाँ पे सॉल्ट बना है उसको बोला जाता है कॉम्प्लेक्स सॉल्ट, ठीक है। सोडियम जिंकेट ऐसे ही बन सकता है, पोटेशियम एल्यूमिनेट, ठीक है। तो ये सब क्या है? कॉम्प्लेक्स सॉल्ट है। क्लियर? पोटेशियम एल्यूमिनेट का फॉर्मूला ऐसे कुछ आएगा, K A L O H four times, ठीक है। तो ये है कॉम्प्लेक्स सॉल्ट, ओके। और यहाँ पे हाइड्रोजन गैस जनरेट होगा। You find again that hydrogen is formed in the reaction. However such reactions are not possible with all metals. ऐसी रिएक्शन सभी मेटल के साथ पॉसिबल नहीं है। <clears throat> क्लियर? चलो, तो ये हो गई एक्टिविटी 2.4, ठीक है। अब ये एसिड एंड बेस के लिए बहुत सारे एग्जांपल्स आप याद रख सकते हो। सपोज मैं एसिड प्लस मेटल करूँ और आपको मिल रहा है सॉल्ट प्लस हाइड्रोजन गैस। अगर मैं कोई दूसरा एग्जाम्पल लेना चाहूँ तो मैं कोई भी ले सकता हूँ। एसिड प्लस मेटल के लिए फिर मैं कोई भी एग्जाम्पल ले सकता हूँ।
जैसे कि अगर मैं लेना चाहूँ H C L plus calcium तो क्या करना है मुझे? हाइड्रोक्लोरिक एसिड का एक्वस सॉल्यूशन लेना है, उसके अंदर कैल्शियम के सॉलिड्स डाल देने हैं मतलब कुछ टुकड़े। बनेगा क्या? सी ए सी एल टू और इवोल्व क्या होगा? हाइड्रोजन गैस। ठीक है, अब इसको बैलेंस करने के लिए सिर्फ यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लियर? और लिखना क्या है यहाँ पे? हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ये कैल्शियम, ये कैल्शियम क्लोराइड, ये हाइड्रोजन गैस। <clears throat> तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप खुद भी बना सकते हो। ठीक है, चलो तो यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अब हम क्या करेंगे <clears throat> नेक्स्ट टाइम से एक एक रिएक्शन, जैसे यहाँ पे हम एसिड एंड बेस की रिएक्शन किसके साथ देखी? मेटल के साथ। सेम वे नेक्स्ट लेक्चर में हम थोड़ा आगे बढ़ेंगे, एक्टिविटी 2.5 एंड 2.6 पढ़ेंगे, जिसमें पढ़ना है हमें मेटल एंड मेटल कार्बोनेट हो या मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट हो, एसिड के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। मतलब ये वाली कौन सी थी? ये वाली लाइन, एसिड के साथ मेटल कार्बोनेट या तो मेटल हाइड्रोजन कार्बोनेट कैसे रिएक्ट करता है, वो हमें स्टडी करना है एक्टिविटी 2.5 की हेल्प से। और एक्टिविटी 2.6 में हम देखेंगे एसिड एंड बेस एक दूसरे के साथ कैसे रिएक्ट करते हैं। ठीक है, तो धीरे-धीरे हम एक-एक एक्टिविटी डिस्कस करते जाएंगे और एक-एक केमिकल प्रॉपर्टीज़ है उसको स्टडी करते जाएंगे। ठीक है, अगर किसी को डाउट है तो एनी टाइम कांटेक्ट कर सकता है। Okay, thank you.